Hello everyone and welcome to GS fighters. दोस्तों आज है तीन दिसंबर और दिन है संडे। संडे को हम केवल रिवीजन करेंगे। हमने पिछले संडे से लेकर और सैटरडे तक का जो भी हमने current affairs डिस्कस किया था उसको इस वीडियो में, यानी कि हर संडे को पूरे वीक का डिस्कशन करेंगे हम लोग, और डिस्कशन केवल रैपिड डिस्कशन होगा, ठीक है, यानी Rapid Revision होगा ये। और इसमें केवल हम जो उन महत्वपूर्ण बिंदुओं को रखेंगे जो हमारे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जिनको हम पहले इस हफ्ते के अंदर अंदर डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम direct point to point discuss करेंगे, ठीक, यानी 26 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक का जो भी current affairs है और वो फैक्ट हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हो। चलिए देखिए, इस तरीके से हम लोग डिस्कस करेंगे, वन लाइनर फैक्ट होंगे, उनको Rapid Revision करेंगे। ओके, हर्ष कुमार भानवाला को एचडीएफसी बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी अमेरिका की एक कंपनी है, जॉबी एविएशन के द्वारा लॉन्च की गई है। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस सेलिब्रेट किया गया। जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा दिल्ली के मेहरौली में जल इतिहास उत्सव का आयोजन किया गया। नरेंद्र मोदी जी ने जलवायु शिखर सम्मेलन यानी कॉप 33 यानी जो कि होगा 2028 में, इसको आयोजित करना, भारत में आयोजित करने का जो प्रस्ताव है ये रखा है। अभी प्रेजेंट में कॉप 28 चल रहा है यूएई के दुबई में, ठीक है जी। एशिया के सबसे बड़े ओपन एयर वार्षिक मेला व्यापार मेला जिसका नाम है बाली यात्रा ओडिशा में अभी आयोजित किया गया। भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र आईआईटी रुड़की सहारनपुर में स्थापित किया जाएगा, ठीक है। शिक्षा के क्षेत्र में वाइस पुरस्कार जीता है सफीना हुसैन ने। बैंक रहित ग्राम पंचायतों को वित्तीय सेवा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से ओडिशा की सरकार ने अमा बैंक योजना लॉन्च की है। ओके, भारत और नेपाल के मध्य द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास सूर्य किरण हुआ संपन्न। एकीकृत लोकपाल योजना का संबंध आरबीआई से है। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 जो कि आयोजित किया जाएगा ओडिशा में, महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। गुजरात सरकार ने घोल मछली को अपनी राजकीय मछली घोषित किया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे गुजरात की सरकार ने। यूएस ओपन 2022 पुरुष सिंगल का खिताब जीता है कार्लोस अल्कराज के द्वारा। और उदय सहारन होंगे अंडर 19 क्रिकेट टीम के कैप्टन। विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता 2023 रैंकिंग में भारत की पोजीशन है 49। विश्व एड्स दिवस 2 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया। तेरहवीं सीनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप जीती है पंजाब ने, पंजाब ने इसमें हरियाणा को पराजित किया है। नागालैंड में दो दिवस, दस दिवसीय हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन शुरू हो चुका है, ठीक है। चलिए, United Nation Framework Convention on Climate Change की 28वीं बैठक यानी कॉप 28 दुबई में आयोजित की जा रही है। नेपाल ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मंजूरी प्रदान कर दी है। गुजरात का वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य होगा एशियाई शेरों के लिए दूसरा घर और पहला घर गिर राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, वो भी गुजरात में ही है।
बयालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 का आयोजन दिल्ली के प्रगति मैदान में। और आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कल्याण केंद्रों का नाम चेंज हुआ, अब इनको बोला जाएगा आयुष्मान आरोग्य मंदिर। प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन नई दिल्ली में शुरू हो चुका है और इसका शुभंकर है उज्ज्वला। आयरलैंड की लेखिका है पॉल लिंच, इनको मिला है बुकर पुरस्कार 2023। ओके, प्रॉफिट सॉन्ग इनका एक उपन्यास है उसके लिए। फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड्स 2023 में स्कूप एक वेब सीरीज है, इसने जीती है बेस्ट सीरीज का अवार्ड। गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में आयोजित किया गया। ओके, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ाया गया है। मैक्स वर्स्टेपन ने जीता है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार 2023। क्रिस्टोफर लक्सन बने हैं न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर। कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर बना दुनिया का आठवां अजूबा। भारत रह, भारत सहित चीन के नागरिकों को मलेशियाई सरकार ने 30 दिनों तक वीजा फ्री एंट्री देने का किया अनाउंसमेंट। देश का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के दमोह जिले में स्थापित किया जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों के लिए गर्म और पौष्टिक खाना प्रदान करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा हॉट कुक्ड मील योजना शुरू की गई है। शिक्षा में कमजोर छात्रों के लिए बिहार सरकार के द्वारा मिशन दक्ष योजना शुरू की गई है। संविधान दिवस साथ में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस 26 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया है। ठीक है जी, चलिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा 25 नवंबर को नो नॉनवेज डे यानी शाकाहारी खाना को खाना जो होता है उसको प्रमोट करने के लिए no nonveg day celebrate किया गया। दुनिया का पहला थ्री प्रिंटेड मंदिर का अनावरण तेलंगाना में हुआ है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे बनेगा उत्तर प्रदेश का पहला सोलर एक्सप्रेसवे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य राष्ट्र हिंद 2023 सैन्य अभ्यास हुआ संपन्न। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश जिनका नाम था फातिमा बीबी, उनका अभी निधन हो गया। महिलाओं की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा सेफ सिटी प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। डॉक्टर सैयदना सैफुद्दीन बने पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त करने वाले चौथे भारतीय। ठीक है जी, तो ये सब था हमने जो डिस्कस किया है पिछली वीडियोस में। एक हफ्ते का जो वीडियो है उसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उन सभी को हमने Rapid Revision किया है। ठीक है, 26 तारीख से लेकर और ये 2 तारीख तक का यानी 2 दिसंबर तक का जो भी current affairs था वो सब हमने इस वीडियो में Rapid Revision किया है सिंगल लाइन में। ओके, आप चाहो तो इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हो। PDF जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक कर सकते हो, चैनल से नहीं जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। ओके, चलिए फिलहाल जय हिंद, जय भारत।